नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी Weekly Revision Series है, जिसकी वीडियो आपकी हर संडे को आती है, और इस वीडियो में पूरे हफ्ते में हमारी जितनी डिटेल क्लासेस होती हैं उनके MCQs को हम यहाँ पर कवर करते हैं, ताकि आपकी थ्योरी के साथ-साथ एमसीक्यू के माध्यम से भी जो पूरे हफ्ते में हमने डिटेल क्लासेस कवर करी उनका रिवीजन भी हो सके और आपकी प्रैक्टिस भी यहाँ पर हो सके। ये हमारी Weekly Revision की तीसरी क्लास है। पिछले हफ्ते हमारी चार डिटेल क्लासेस आई, जिसमें आपकी दो हिस्ट्री और दो ज्योग्राफी की क्लासेस शामिल थी। ज्योग्राफी में हमने कैबिनेट मिशन, संविधान सभा, एटली की घोषणा और भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के बारे में बात करी। और इंडियन ज्योग्राफी के अंदर हमने पूरे प्रायद्वीपीय भारत का जो नदी तंत्र था उनको देखा और लास्ट वीडियो में बहुउद्देशीय परियोजनाओं को कवर किया। इन्हीं टॉपिक्स से रिलेटेड आज के वीडियो में आपको एमसीक्यू देखने को मिलेंगे। अगर आपने थ्योरी की क्लासेस को नहीं देखा है इस हफ्ते की, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? कैबिनेट मिशन के बारे में हमने विस्तार से बात करी थी कि जो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था क्लेमेंट एटली, लेबर पार्टी का ये नेता था, ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था, और वो तीन सदस्य एक कैबिनेट मिशन का यहां पर गठन करता है और ये भारत आता है 24 मार्च 1946 को। डेट सहित यह आपसे पूछा जाता है, ठीक है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो कैबिनेट मिशन में तीन लोग थे, जिसका अध्यक्ष पैथिक लॉरेंस था, स्टेफर्ड क्रिप्स इसका मेंबर था और ए बी अलेक्जेंडर इसमें मेंबर था, शामिल था। क्लेमेंट एटली इसका मेंबर नहीं था क्योंकि ये ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। तो अध्यक्ष कौन था? पैथिक लॉरेंस, और ये तीन इसके सदस्य थे, ये सदस्य नहीं था, इसने गठन किया था। कांग्रेस ने कैबिनेट मिशन के प्रस्तावों को कब स्वीकार किया था? कैबिनेट मिशन जब भारत आया तो इसके दो मेन उद्देश्य थे। एक उद्देश्य संविधान सभा के गठन के लिए कुछ प्रावधान करना और दूसरा अंतरिम सरकार का गठन करना। कई सारे इसके प्रस्ताव थे। कुछ प्रस्ताव में कांग्रेस को आपत्ति थी, कुछ में मुस्लिम लीग को आपत्ति थी। ब्रिटिश सरकार के द्वारा कहा गया जो आपको अच्छा लगे, जो आपको ठीक लगे, आप उनको स्वीकार कर लीजिए। तो कांग्रेस ने इसको स्वीकार किया 25 जून 1946 को और मुस्लिम लीग ने इसको 6 जून 1946 को स्वीकार कर लिया था, ठीक है। इसने अपने जो प्रस्ताव को रखे थे वो 16 मई को रखे थे 1946 में। 6 जून को मुस्लिम लीग और 25 जून को कांग्रेस इसे स्वीकार कर लेती है।
संविधान सभा के गठन का आधार क्या था? काफी रिपीटेड क्वेश्चन है। संविधान सभा के गठन का आधार कैबिनेट मिशन था। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। कैबिनेट मिशन में यह प्रावधान किए गए थे, जो इसने अपना प्रस्ताव रखा कि संविधान सभा का निर्वाचन किया जाएगा, जो जनता विभिन्न विभिन्न प्रांतों में प्रतिनिधियों को चुनती है उन प्रतिनिधियों के द्वारा संविधान सभा के सदस्यों को चुना जाएगा, यानी अप्रत्यक्ष तौर पर। तो पूरा जो संविधान सभा हमारी बनी 1946 में, उसका आधार कैबिनेट मिशन था। ठीक है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, संविधान सभा के लिए कैबिनेट मिशन के तहत चुनाव कब कराए गए थे? तो संविधान सभा के लिए चुनाव हुए थे जुलाई 1946 में। इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। जून में कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने स्वीकार कर लिया, तो जुलाई में यहां पर आपके चुनाव हो गए। मुस्लिम लीग द्वारा किस तिथि को सीधी कार्यवाही दिवस यानी डायरेक्ट एक्शन डे के रूप में मनाया गया था? तो मुस्लिम लीग ने कौन सी तिथि को डायरेक्ट एक्शन डे मनाया? ये थी आपकी 16 अगस्त 1946। जुलाई में इलेक्शंस हुए, रिजल्ट आए। मुस्लिम लीग ने जब देखा कांग्रेस को बहुत ज्यादा सीटें मिली और उसको जितनी उम्मीद थी उससे ज्यादा सीटें कांग्रेस को मिल गई। मुस्लिम लीग को काफी कम सीटें, केवल 73 सीटें मिली थी। तो परिणाम से मुस्लिम लीग असंतुष्ट हो गई और उसने फिर सीधा कार्यवाही दिवस की यहां पर घोषणा कर दी। यह मनाया गया 16 अगस्त 1946 को। सबसे ज्यादा प्रभाव सीधी कार्यवाही का कहां पड़ा था? बंगाल में पड़ा था। बंगाल में उस समय मुस्लिम लीग की सरकार थी, सुहरावर्दी वहां का मुख्यमंत्री था। ठीक है, नेक्स्ट है, महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स की संज्ञा किसने दी थी? तो महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स ये कहा था माउंटबेटन ने। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। जब इस कार्यवाही की घोषणा करी गई मुस्लिम लीग के द्वारा, अलग-अलग जगहों पर दंगे हुए, लोगों को मारा गया, तो बंगाल में सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ा और बंगाल में भी जो नोआखली था वो सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ। नोआखली में भीषण हिंसा देखने को मिली, हजारों की संख्या में हिंदुओं को वहां पर मारा गया। तो महात्मा गांधी नोआखली में गए और अनशन पर बैठ गए, जिसके बाद दंगे वहां पर रुक गए। और इसी चीज को, इसी घटनाक्रम को देखकर माउंटबेटन ने गांधी को कहा कि आप एक वन मैन बाउंड्री फोर्स हैं, जो काम पचास हजार सैनिक नहीं कर पाए वो आपने अलग कर दिया, आप वन मैन बाउंड्री फोर्स हैं। तो किसने कहा था गांधी को? माउंटबेटन ने कहा था। ठीक है, अबुल कलाम आजाद ने भी सीधी कार्यवाही दिवस के ऊपर एक फेमस स्टेटमेंट दिया था। अबुल कलाम आजाद ने कहा था 16 अगस्त 1946 भारत के इतिहास में काले अक्षरों में लिखा जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा के चुनाव हो गए हैं जुलाई 1946 में। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को होती है। यह बैठक आपके दिल्ली में हुई थी। ठीक है, कई बार पूछा जाता है बैठक कहां हुई थी, तो दिल्ली करना, बॉम्बे मत करना। बॉम्बे में कांग्रेस की पहली अधिवेशन हुआ था। इस बैठक की अध्यक्षता जो सबसे उम्रदराज थे, सबसे अनुभवी व्यक्ति थे सच्चिदानंद सिन्हा, इनको बनाया गया था। इन्होंने इसकी अध्यक्षता करी। ये टेम्पररी अध्यक्ष थे।
इसके बाद दो दिन के बाद इनकी दूसरी बैठक होती है जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को परमानेंट अध्यक्ष चुन लिया जाता है संविधान सभा का। और 13 दिसंबर को संविधान सभा की तीसरी बैठक होती है जिसमें जवाहरलाल नेहरू उद्देश्य प्रस्ताव को रखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन कब किया गया था? देखिए, संविधान सभा के द्वारा अलग-अलग समितियों का गठन किया गया, उनमें सबसे इंपॉर्टेंट समिति थी आपकी प्रारूप समिति। ठीक है, हमारे संविधान का जो प्रारूप है वो इसी समिति ने बनाया था। इस समिति में टोटल सात मेंबर्स थे जिसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इस समिति का गठन 29 अगस्त 1947 को किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट है, संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी? पहली बैठक हमने देख ली, दूसरी बैठक देख ली, तीसरी बैठक देख ली। संविधान सभा की आखिरी बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई थी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। इसी दिन जो संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उनको भारत का पहला राष्ट्रपति चुन लिया गया। ठीक है, 26 नवंबर 1949 को संविधान बनकर तैयार हुआ था और उसे अपनाया गया था, अंगीकृत किया गया था। इसके बाद आखिरी बार संविधान सभा 24 जनवरी को बैठी और इसने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का राष्ट्रपति चुना और 26 जनवरी से आपका संविधान लागू हो गया। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार ये थे B N Rao. Option B सही आंसर हो जाएगा। भारत की पहली अंतरिम सरकार का गठन कब किया गया था? तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत की पहली अंतरिम सरकार, इसका गठन 2 सितंबर 1946 में किया गया था। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। एक छोटा सा घटनाक्रम है, इसको याद कर लीजिए, आपको सारी इंपॉर्टेंट डेट्स याद हो जाएंगी। 22 जुलाई को वाइसराय के द्वारा अंतरिम सरकार का जो प्रारूप था वो यहां पर रखा गया, यानी जो प्रस्ताव था वो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के सामने रखा गया। 24 अगस्त को घोषणा करी गई कि नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन किया जाएगा और 2 सितंबर को सरकार का गठन हो गया और 26 अक्टूबर को इसमें मुस्लिम लीग भी शामिल हो गई। जब शुरुआत में सरकार बनाई गई थी 2 सितंबर को, तो मुस्लिम लीग इसमें शामिल नहीं हुई थी। मुस्लिम लीग शामिल हुई 26 अक्टूबर को, इसको भी ध्यान रखना। अंतरिम सरकार के मंत्रिमंडल में मुस्लिम लीग के शामिल होने के बाद कुल कितने सदस्य थे? तो भारत का यह पहला अंतरिम मंत्रिमंडल था, अंतरिम सरकार थी। इसमें जब शुरुआत में ये बनी थी 2 सितंबर को, इसमें आपके टोटल 12 मेंबर्स शामिल थे। ठीक है, बाद में 26 अक्टूबर को इसमें मुस्लिम लीग शामिल हो गई। मुस्लिम लीग के इसमें 5 सदस्य शामिल हुए थे। लेकिन जब मुस्लिम लीग के 5 सदस्य शामिल हुए तो जो पहले से 3 मुस्लिम इसमें शामिल थे उन्होंने त्यागपत्र दिया। तो यहां पर अब रह गए थे 9 और इधर से आए थे 5, तो टोटल आपके मुस्लिम लीग के शामिल होने के बाद कितने सदस्य बचे? 14 सदस्य आपके हो गए थे। ठीक है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा।
ब्रिटेन पीएम क्लेमेंट एटली की 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस की घोषणा अनुसार किस तिथि तक सत्ता भारतीयों को सौंप देने की व्यवस्था करी थी? ये क्वेश्चन भी कई बार पेपर में आता है। कितनी तारीख तक प्लान था अंग्रेजों का भारत को आज़ादी देने का, कितनी डेट उन्होंने कट ऑफ रखी थी? ये रखी थी 30 जून 1948। जब इसने घोषित किया तो इसने ये घोषणा करी थी कि हम 30 जून 1948 तक भारत को आज़ादी दे देंगे, वहां से चले जाएंगे। हालांकि काफ़ी पहले 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ही ये चले जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत का अंतिम वायसराय माउंटबेटन कब भारत आया था? भारत का अंतिम और चौंतीसवां वायसराय था माउंटबेटन और ये भारत आया था मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। 22 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को आया था, 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को ये अपना कार्यभार संभाल देता है। ठीक है, और ये क्यों आया था? इसका एक ही मेन उद्देश्य था, भारत की स्वतंत्रता जितनी जल्दी हो भारतीयों को सत्ता सौंपे। नेक्स्ट है, भारत विभाजन की माउंटबेटन योजना कब घोषित करी गई थी? तो भारत विभाजन किस योजना के आधार पर किया गया था? क्वेश्चन आता है कैबिनेट मिशन पर, स्वतंत्रता अधिनियम पर, क्रिप्स मिशन पर या माउंटबेटन योजना पर। भारत का विभाजन माउंटबेटन योजना पर किया गया था और यह योजना 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रकाशित करी गई, घोषित करी गई। इसीलिए माउंटबेटन योजना को 3 जून की योजना भी कहते हैं। इसके कुछ अन्य नाम हैं, जैसे डिकी बर्ड प्लान के नाम से भी इसी को जाना जाता है और बाल्कन प्लान भी इसी को कहा जाता है। नेक्स्ट है, जिन्ना विभाजन चाहते हैं या नहीं, अब हम स्वयं विभाजन चाहते हैं, यह कथन किसका था? तो जिन्ना विभाजन चाहते हैं या नहीं, अब हम खुद विभाजन चाहते हैं, ये सरदार पटेल ने कहा था। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। जब अंतरिम सरकार बनाई गई थी तो अंतरिम सरकार को परेशान करने के लिए मुस्लिम लीग ने, जिन्ना ने अलग-अलग यहाँ पर प्रयास किए। इन्हीं चीज़ों से परेशान होकर सरदार पटेल कहते हैं कि अब ये चाहें या ना चाहें, हम खुद चाहते हैं विभाजन। नेक्स्ट है, पाक का निर्माता जिन्ना नहीं मिंटो है, यह किसने कहा था? तो पाकिस्तान का निर्माता जिन्ना नहीं मिंटो है, यह कहा था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। इनका यह फेमस कथन था। ठीक है, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम को ब्रिटिश संसद से कब पारित किया गया? तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, इसकी मैंने आपको सारी जो इंपॉर्टेंट डेट्स थी वो बताई थी। यहां पर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, ब्रिटिश संसद से कब पारित किया गया ये डेट पूछी है। संसद से पारित यानी ब्रिटिश संसद के दोनों सदनों से यह कब पारित हुआ था? 16 जुलाई को। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। 4 जुलाई को इसको वहां के निचले सदन में रखा गया, 15 जुलाई को वहां के उच्च सदन में रखा गया, 16 जुलाई को यह उच्च सदन से भी पारित हो गया, यानी यहां पर यह संसद से पारित हो गया और 18 जुलाई को इस पर ब्रिटेन के सम्राट हस्ताक्षर कर देता है।
हमारे जीवन से प्रकाश चला गया महात्मा गांधी के निधन पर यह किसका कथन था? तो महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे के द्वारा कर दी जाती है और उनके निधन पर जवाहरलाल नेहरू का कथन था, हमारे जीवन से प्रकाश चला गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देशी रियासत का भारत में विलय जनमत संग्रह के आधार पर कराया गया था? देखिए, भारत में उस समय टोटल 565 देसी रियासतें आती थी। जब भारत का विभाजन किया गया तो इन 565 में से पाँच सौ बावन भारत के क्षेत्र में आई और 13 रियासतें पाकिस्तान के पास चली गई। इन पाँच सौ बावन में से पाँच सौ उनचास रियासतों ने भारत में विलय कर लिया था। तीन रियासतें थीं जो अभी भारत में विलय नहीं करी थी। एक थी जम्मू कश्मीर रियासत, एक आपकी जूनागढ़ रियासत और एक आपकी हैदराबाद रियासत। जम्मू कश्मीर रियासत को विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके भारत में मिलाया गया, जूनागढ़ रियासत को जनमत संग्रह के द्वारा और हैदराबाद रियासत को पुलिस कार्यवाही के द्वारा। तो जनमत वाली पूछा है, जूनागढ़ आंसर हो जाएगा। किस प्रकार रियासतों का विलय भारत में हुआ, किस प्रकार भारत में राज्यों का गठन किया गया, इसके ऊपर राज्य पुनर्गठन, देसी रियासतों का विलय एक सिंगल वीडियो में पूरा हमने डिस्क्राइब किया है। आप उसे प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं, आपके सारे कंफ्यूजन वहां से क्लियर हो जाएंगे। प्रायद्वीपीय भारत में मुख्य जल विभाजक के रूप में कार्य करता है। तो इनमें से कौन है जो प्रायद्वीपीय भारत यानी दक्षिण भारत में जल विभाजक के रूप में काम करता है? तो वह है आपका पश्चिमी घाट। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध एडन नहर किस नदी से निकाली गई है? तो फेमस नहर है एक एडन नहर और इसे दामोदर नदी से निकाला गया है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। झारखंड का प्रमुख शहर जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? जमशेदपुर ये आपके स्वर्ण रेखा नदी के तट पर है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। किस नदी बेसिन को धान का कटोरा कहा जाता है? तो देखिए, धान का कटोरा ये कहा जाता है छत्तीसगढ़ बेसिन को, और हमने डिटेल वीडियो में देखा था जो महानदी बेसिन है उसी को छत्तीसगढ़ बेसिन कहते हैं। तो नदी पूछा है तो महानदी बेसिन को धान का कटोरा कहा जाता है, ठीक है, इसको ध्यान रखना। नेक्स्ट है, भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है और इसकी लंबाई कितनी है? देखिए, भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है गोदावरी नदी और इसकी लंबाई है 1465 किलोमीटर, ठीक है। भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी है जिसकी लंबाई 25-25 किलोमीटर है, ठीक है। दक्षिण भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? अब भारत की नहीं पूछा है, भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी गोदावरी है, लेकिन यह दक्षिण भारत की पहली है। दक्षिण भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी की अगर हम बात करें तो ये कृष्णा नदी है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। कृष्णा नदी भारत की, दक्षिण भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है, 1401 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है।
नेक्स्ट है, कौन सी नदियां भारत का दूसरा सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है? डेल्टा क्या होता है, ज्वार उन्मुख क्या होता है, उसे भी हमने देखा था। भारत में सबसे बड़ा डेल्टा गंगा और ब्रह्मपुत्र बनाती हैं। यहां पर दूसरा सबसे बड़ा पूछा है, दूसरा सबसे बड़ा डेल्टा गोदावरी और कृष्णा नदियों के द्वारा बनाया जाता है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? देखिए वृद्ध गंगा ये कहा जाता है गोदावरी को, या दक्षिणी गंगा। दक्षिण भारत की गंगा पूछेगा तो ये आपके कावेरी नदी को कहा जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। गोदावरी को उसकी लंबाई, उसके आकार के आधार पे दक्षिण गंगा कहते हैं और कावेरी नदी को इसकी पवित्रता के आधार पे दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं। किस नदी की घाटी को दक्षिण भारत के धान का कटोरा कहते हैं? तो दक्षिण भारत का धान का कटोरा ये कहा जाता है कावेरी नदी की घाटी को। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। उत्तर भारत में और पूरे भारत में कौन सी है? महानदी घाटी या महानदी बेसिन। दक्षिण भारत का कौन है? कावेरी नदी घाटी। ठीक है, कावेरी नदी दक्षिण की एकमात्र नदी है जो पूरे साल भर बहती है, इसको भी हमने देखा था। ठीक है, कौन सी नदी तीन प्रमुख द्वीपों श्रीरंगपट्टनम, शिवसमुद्रम और श्रीरंगम का निर्माण करती है? तो यह है आपकी कावेरी नदी। कावेरी नदी जो बहती है, जिस तरीके से बहती है, जैसे एक धारे में आ रही है, तीन जगहों पर ये दो धाराओं में बंटती है, फिर आगे जाके मिल जाती है, फिर आगे जाती है, फिर दो धाराओं में बंटती है, फिर मिलती है, और इसी प्रकार तीन बार ये अलग-अलग धाराओं में बंटती है और फिर वापस मिल जाती है। इस प्रकार ये तीन द्वीपों का निर्माण करती है, श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम और श्रीरंगम। तो इन तीनों द्वीपों का निर्माण कौन करता है? कावेरी नदी। प्रसिद्ध प्राचीन शहर मदुरै किस नदी के तट पर स्थित है? जो मदुरै शहर है आपका, ये तमिलनाडु में पड़ता है और यह वैगई नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी एक अंतर्वाही नदी है? तो कौन सी एक अंतर्वाही नदी है? अंतर्वाही नदी क्या होती है? अंतर्वाही नदी वो होती है जो समुद्र तक नहीं जाती, रास्ते में ही गायब हो जाती है। यह है आपकी लूनी नदी। लूनी नदी राजस्थान से निकलती है और गुजरात के कच्छ के रण में यह गायब हो जाती है, विलुप्त हो जाती है। पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली तीसरी सबसे बड़ी नदी कौन है? तो पश्चिम की ओर बहने वाली यानी अरब सागर की ओर बहने वाली तीसरी सबसे बड़ी नदी है साबरमती नदी। पहली सबसे बड़ी है नर्मदा, दूसरे नंबर पे आती है ताप्ती और तीसरी नदी है आपकी साबरमती नदी। ठीक है, नेक्स्ट है, कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो कर्क रेखा को दो बार राजस्थान में माही नदी काटती है।
नर्मदा नदी घाटी किन पर्वत श्रृंखला के बीच में है? इसको हमने मैप के माध्यम से समझा था कि जो आपकी नर्मदा नदी घाटी है या जो नर्मदा नदी है, ये आपके विंध्याचल और सतपुड़ा इन दोनों पर्वतों के मध्य में बहती है। ऊपर की साइड उत्तर में आपका विंध्याचल पर्वतमाला है और दक्षिण में आपका सतपुड़ा पर्वतमाला, और यहां से बहती है आपकी नर्मदा नदी। इसके बीच में आपका जो नीचे है ये अजंता की पहाड़ियां हैं और अजंता की पहाड़ी और सतपुड़ा इन दोनों के बीच में से होकर बहती है ताप्ती नदी। ठीक है, यानी जो ये सतपुड़ा है किसके बीच में है? नर्मदा और ताप्ती नदी के बीच में। पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। ठीक है, गुजरात स्थित उकाई और काकरापार जल विद्युत परियोजनाएं किस नदी पर स्थित हैं? ये दोनों परियोजनाएं गुजरात में हैं और ताप्ती नदी पर बनी हुई हैं। ताप्ती नदी पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे लंबी नदी है। ठीक है, गोवा की राजधानी पणजी किस नदी के तट पर स्थित है? तो गोवा की राजधानी जो पणजी है ये मांडवी नदी के तट पर है। ठीक है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। मांडवी नदी भी एक पश्चिम वाहिनी नदी है। नाथपा झाकरी परियोजना किस नदी पर बनी है? तो नाथपा झाकरी परियोजना हिमाचल प्रदेश में है, सतलज नदी के ऊपर बनी है। इंदिरा गांधी नहर को जल किस नदी से प्राप्त होता है? इसको भी हमने क्लियर किया था। इंदिरा गांधी नहर हरिके बैराज पंजाब से इसको निकाला गया है और हरिके बैराज में दो नदियों का संगम होता है, सतलज और ब्यास नदी। तो इन दोनों नदियों से इसे जल प्राप्त होता है। और मैंने कहा था अगर आपको सिर्फ एक नदी चुनने के लिए आ जाए तो आप, जैसे यहां पर ब्यास भी दे दिया, सतलज भी दे दिया, तो आप सतलज को चुनेंगे। ठीक है, बगलिहार परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो बगलिहार परियोजना आपके जम्मू कश्मीर में है और ये चेनाब नदी पर बनी हुई है। जम्मू कश्मीर में एक आपकी सलाल परियोजना है, ये भी चेनाब नदी पर है। एक आपकी दुलहस्ती परियोजना है, ये भी चेनाब नदी पर बनी हुई है। और एक फेमस है तुलबुल परियोजना, ये आपके झेलम नदी के ऊपर बनी हुई है। गोविंद बल्लभ पंत सागर कहाँ स्थित है? देखिए, गोविंद बल्लभ पंत सागर भारत की कृत्रिम झील है, एक सबसे बड़ी कृत्रिम झील है और यह उत्तर प्रदेश में है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। एक नदी है, गंगा नदी की सहायक नदी है सोन नदी। इस सोन की एक फेमस सहायक नदी है रिहंद नदी। रिहांद नदी के ऊपर यूपी के अंदर एक परियोजना लगाई गई है जिसे रिहांद परियोजना कहा जाता है। इसी रिहांद परियोजना के तहत जो बांध बनाया गया है और इसके पीछे जो पूरा जलाशय बना है, इसी को कहा जाता है गोविंद बल्लभ पंत सागर। ठीक है, राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? तो राणा प्रताप सागर, गांधी सागर और जवाहर सागर तीनों के तीनों किसका पार्ट है? हमने पढ़ा था चंबल नदी का पार्ट है। तो राणा प्रताप सागर बांध भी आपके चंबल नदी पर होगा। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। जवाहर सागर और राणा सागर दोनों राजस्थान में हैं और गांधी सागर बांध आपके मध्य प्रदेश में पड़ता है।
दामोदर घाटी निगम की स्थापना कब की गई थी? दामोदर घाटी परियोजना भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना है। 1948 में इस निगम की स्थापना करी गई थी। तिलैया बांध परियोजना किस नदी पर बनी है? तो तिलैया बांध परियोजना ये बनी है आपकी बराकर नदी पर। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। जब दामोदर घाटी परियोजना की शुरुआत करी गई तो पहले चरण में तीन बांध बनाए गए थे। एक आपका मैथौन बांध था, एक आपका बेल पहाड़ी बांध था और एक आपका तिलैया बांध था। तीनों के तीनों बांध झारखंड में बराकर नदी पर बनाए गए हैं और ये बराकर नदी दामोदर की सहायक नदी है। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो सरदार सरोवर परियोजना काफी फेमस परियोजना है, ये नर्मदा नदी पर बनी है। जो नर्मदा घाटी परियोजना है इसके तहत कई सारे बांध बनाए गए हैं, जिनमें से आपके चार इंपॉर्टेंट बांध हैं। एक आपका नर्मदा सागर बांध जो कि मध्य प्रदेश में, एक आपका ओंकारेश्वर बांध ये भी मध्य प्रदेश में, एक महेश्वर परियोजना या महेश्वर बांध ये भी मध्य प्रदेश में, और एक सरदार सरोवर बांध गुजरात में। ठीक है, नेक्स्ट है नागार्जुन सागर बांध परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो नागार्जुन सागर बांध ये बना हुआ है कृष्णा नदी पर। पहले ये आंध्र प्रदेश की परियोजना थी, लेकिन 2014 के बाद तेलंगाना भी इसका एक हिस्सेदार बन गया है। तो नागार्जुन सागर बांध किस पर है? कृष्णा नदी पर है। कृष्णा नदी पर ही बना हुआ है अलमाटी बांध, कृष्णा नदी पर है। ठीक है, श्रीशैलम बांध काफी फेमस है, ये भी कृष्णा नदी के ऊपर बना हुआ है, इसको भी आपने ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो संडे रिवीजन सीरीज की हमारी आज ये तीसरी क्लास थी। तीन वीडियोस हमारी अभी तक संडे को आ चुकी हैं, एक वीडियो पिछले संडे को और एक उससे पहले संडे को आई थी, जिसमें हमने पूरे हफ्ते का रिवीजन किया है। एग्जाम टाइम में आप सीधा इन संडे रिवीजन क्लासेस को देखकर पूरे हफ्ते की क्लासेस का रिवीजन यहाँ से कर सकते हैं। तो संडे टू संडे रिवीजन पूरे वीक का आप इन क्लासेस के माध्यम से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.